सो वेलकम गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे आप Poco M4 Pro mobile में किसी भी ऐप्स को hide कर सकते हो। गाइस सबसे पहले आपको किसी भी ऐप्स को hide करने के लिए क्या करना है, अपने होम स्क्रीन पर लॉन्ग प्रेस कर देना है। अपने जहाँ पर खाली स्थान है वहाँ पर आपको लॉन्ग प्रेस करना है और यहाँ पर लॉन्ग प्रेस करते ही आपको सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा, तो सेटिंग पर क्लिक करना है। सेटिंग पर क्लिक करने के बाद ये ऑप्शन आपका डिसेबल रहेगा hide ऐप वाला। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे डिसेबल रहेगा। तो मैं फिर से करता हूँ और सेटिंग पर क्लिक करता हूँ। यहाँ पर देखिए hide ऐप आइकन का ऑप्शन मिल रहा है, आपको इस तरीके से दिखाई देगा। तो यहाँ पर आपको इसको क्लिक करके इनेबल कर देना है। अब गाइस आपको क्या करना है, सबसे पहले जाना है अपने ऐप ड्रॉवर में। ऐप ड्रॉवर में आने के बाद गाइस यहाँ पर आपको दो बार स्वाइप करना है, इस लेफ्ट साइड से आपको दो बार स्वाइप करना है। जैसे स्वाइप करोगे तो यहाँ पर देखिए सेट पासवर्ड का ऑप्शन आ रहा है, तो इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ से आपको अपनी फिंगरप्रिंट को लगा देना है। इस पर लगाने के बाद गाइस आप अपना पासवर्ड सेट कर लीजिए, जो भी ऐप hide में पासवर्ड रखना चाहते हैं। उसके बाद फिर से आपको कंफर्म कर देना है और ओके कर देना है। ओके करने के बाद गाइस ये देखिए इस तरीके से आ चुका है। अब यहाँ पर ऐड ऐप्स का ऑप्शन आ चुका है, तो इस पर क्लिक कर देना और किसी भी ऐप्स को hide करना चाहते हो तो यहाँ से उसको hide कर सकते हो। चलिए मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ कुछ ऐप्स को और यहाँ पर मैं उनको hide कर देता हूँ। तो यहाँ पर सेलेक्ट करने के बाद आपको ये राइट का निशान ऊपर की तरफ दिख जाएगा, इस पर क्लिक कर देना है और देखिए दो ऐप्स आपके यहाँ पर hide हो चुके हैं। अभी आपको देखना कैसे होगा इन hide हुए ऐप्स को, तो आपको जाना है अपने ड्रावर में और ड्रावर में आने के बाद आपको फिर से दो बार स्वाइप करना है अपने लेफ्ट साइड में स्क्रीन पर। तो यहाँ पर जैसे करोगे तो आपका पैटर्न मांगेगा फिर से और यहाँ पर hide हुए ऐप्स के आप, आपको दिखा देगा। तो गाइस इस तरीके से आप यहाँ पर जो है किसी भी ऐप्स को hide कर सकते हो।